तो आज हम बात करेंगे एक ऐसी गल्फ्रेंड के बारे में जिसने गल्फ्रेंड के नाम पे इतना खौफ पैदा कर दिया है कि अब लोगों के सपने में गल्फ्रेंड नहीं बलकि दीपक कला लाता है तो यार चलो खौपचे में बेट जाओ, मन करें तो लिड़ जाओ और द दात देख रहे हो इसके चुए जैसे हैं कभी भी कुतर देगी तो जब मैंने इसको पहली बार बॉइफ्रेंड के नहीं बलकि डैड की मारूती में देखा तो मुझे लगा बेटा ये बहुत संसकारी लड़की है लेकिन जैसे मैंने इसकी बैंक चोड़ देखी और सुशा कमाम कोशिशे कर लो इसके काले साय को और तुम्हारी तबाई को कोई नहीं रोक सकता तो ये एक ऐसी गल्फ्रेंड है जिसने अपने बॉइफ्रेंड का सिर्फ पेसा ही खर्च नहीं किया बलकि पूरा का पूरा बॉइफ्रेंड खर्च कर दिया है तो पिछले कुछ महीने में रिया ने सुशान के अकाउंट से 15 करोड रुपे अपने अकाउंट में ट्रांसपर करवाए 15 करोड और एक तरफ हम जैसे मिडल क्लास लोंडो की गल्फ्रेंड होती है जो दो पोहे जले भी और एक डेरी मिल्क में इतना संतुष्ट हो जाती है कि आने वाले साथ जन्म मारे क्या पढ़ना ये भी भूल जाता है इसी रिया चक्रवर्ति की वज़े से लोगों के इतने ब्रेक अक हुए हैं कि अब उनके आखों के आशू बारिश बनके धर्थी पे गिर रहे हैं देखना चाते हो और रिया नाम की लड़कियों पे उनके घरवाले इतना शक कर रहे हैं मानो फ्रीज में पढ़ी हुई आईस्क्रीम वो इखा गई हो लेकिन रिया से में एक सवाल पुछना चाता हूँ कि इतना पेशा लूटके तु करेगी क्या पडोसियों के बच्चे पालने होते तुझे या फिर तुने सस्ते नशों की लट लगा के रखिये तो रिया चक्रवर्ती उस चुम्बक की तरह है जिस पे हर कोई चिपकना चाता है लेकिन एक बार चिपक गए तो निकलना उतना ही मुश्किल हो जाता है जितना टी-शर्ट पे लगे हुए गंदे दागों को निकालना एक पार को तो आपको कुरकुरे भी सिधे लगने लगेंगे लेकिन ये लड़की बहुत तेड़ी है बिल्कुल अपनी फिल्म जले भी की तरह आज बहुत से सिंगल लड़के रिया चक्रवर्ती को यही कहना चाते है तो कुल मिला के रिया चक्रवर्ती उस गोबर के तरह आया जिसे कितना ही सजा लो चॉकलेट केक कभी नहीं बन सकता सुशान्त की मोद के बाद में रिया का एक रोता दोता वीडियो आया और वीडियो को देखके मन में यही खयाल आया तो काश ये एक्टिंग दीदी ने फिल्मों में की होती तो आज इसकी एक्टिंग पकड़ी नहीं जाती लेकिन जैसे मुझे इस बात की खबर लगी कि रिया ने सुशान के उपर टोटके किये थे मैं ये समझनी पा रहा था कि बिया बंगाली बाबा रिया से सिखने आया था या फिर रिया बंगाली बाबा के पास गई थी उच्छी लोगों ने रिया को इतना फेमस कर दिया है कि अगर इसके आधे लोग भी इसकी फिल्म देखने गए होते तो आज हमारा भाई जिंदा होता तो जिंदगी में दो चीजे हमें साध्यान रखना कि केंट आरो और गल्फेंट को बोरो कभी मत करना क्योंकि अगर ये एक बार आपके घर में आ गई तो इसे निकालना उतनाई मुश्किल हो जाएगा जितना दीपक कलाल को मर्द बनाना इसलिए हमारे शास्त्रों में पतनी को जीवन संगीनी कहा गया है जबकि गल्फेंट के नाम का कोई उल्लेक नहीं मिलता क्योंकि वो भी जानते हैं कि बेटा ये खर्चा करने के बाद सिब चर्चा कर सकती है बाकी इन से और कोई उमीद नहीं की जा सकती तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए अपने उन दोस्तों को जिनकी गल्फेंट आने वाले समय में बहुत खर्चा कराने वाली है और हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए हसले इंदोर तब तक के लिए जय हिन जय भारत अरे यार अगरा वीडियो काय पर बनाऊ एक काम करो जाती आते टॉपिक सजेस्ट कर देना कमेंट में एक यूटूबर के लिए सब्सक्राइबर से बढ़के और कुछ नहीं होता और आप सब्सक्राइबर है तो एक सब्सक्राइब तो बनता है ना यार